युद्ध, प्यार, परमानु विस्पोर्ट, ग्लोबल वार्मी, कितना कुछ जिर रहा है हमारा नीला ग्रह, और आखरी इन सब का जिम्मिदार कौन है? हम मनुश्य, परन्तु क्या आप जानते हैं, हमारे सुन्दर से ग्रह को ऐसा बनने में कितना समय लगा था? वो ग्रह, जो हमारे लिए सबसे मुल्यवान है, वो कितने सालों के कठीन मैनत का फल है, क्या आप जानते हैं? आईए आज हम चलेंगे समय में पीछे, और सुरुवात से जानेंगे हमारे प्रित्वी के एक चटान के टुकडे से लेकर एक जीवन से सम्रिद्ध ग्रह बनने तक के सफर को, तो आईए हम समय में पीछे चलते हैं, थोड़ा और पीछे, आज से करीब चार दसमलों छे अरब साल पहले, हमारा सौर मंडल और एक नया जन्मा तारा, जिसके चारो और धूल और चटान चक्कर काट रहे हैं, यहां हमारी प्रित्वी का नाम और निसान तक नहीं है, हम समय में कुछ जादा ही पीछे आ चुके हैं, अभी तक प्रित्वी के बनने की प्रक्रिया की सुरुवात नहीं हुई है, लेकिन इसकी निव तयार हो चुकी है, यह चटान और धूल अब गुर्द्वा कर्शन की वजह से आपस में जुड़ रहे हैं, कई लाख सालों के बाद अब एक भीमकाय चट्टान के गोले में बदल चुकी हैं, लेकिन इसे हम प्रित्वी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि आब यह बहुत ही गर्म हैं, यह आज के वीनस यानि सुक्र ग्रह के समान हैं, आज से करीब खौलते लावा से ढखी है, आप गलती से भी नीचे पैर रखने की कुशिस मत करना, वरना आपके पास दुबारा रखने के लिए पैर नहीं बचेगा, इस वक्त धरती की सतह का तापमान करीब 1200 डिगरी सलस्यस है, यानि यह जगह फिलाल नर्क से कम नहीं है, यहां ऑक्सि कहीं दूर के नहीं, बलकि धरती के पड़ोसी है, जो लगातार उससे टकरा रही है, उपर देखिए, यह है एक नया नवेला ग्रव, धिया, जो तेजी से हमारी और, यानि धरती की और बढ़ रही है, करीब 15 किलोमेटर पर 30 सेकंड के रफतार से, यानि एक गोली के रफता चटानों के टुकडे से घिर चुकी है, यहां इतने चटानी टुकडे हैं, कि इस वक्त हमारे धरती के पास भी सनिग्रा के समान अपना एक रिंग बन चुका है, जो बिलकुल सनिग्रा के रिंग के जैसा ही दो भागों में बटा है, पहला रिंग आज के धरती और चांद क पीछे, इस रिंग से एस्टरोइट्स लगाता धरती पर बरस रहे हैं, लेकिन एस्टरोइट्स के असल बारिस अभी भी सुरू नहीं हुए, अब ये रिंग धीरे धीरे ग्राविटी की वजह से एक 3000 किलोमेटर चौडे गोलिय पिंड में बदल जाएंगी, और यहां हम द पूरी तरह से गर्मलावा से बना हैं, और इतने करीब होने के वजह से यह लगातार धरती पर अपना गुटवाकर्शन प्रभाव डाल रहे हैं, और इस बदलाव की वजह से सौर मंदल के ऐस्टरोइट्स और कॉमेट्स के बीच में एक ग्राविटेशनल मेस तयार हो रहा जो इन एस्टरोइट्स और कॉमेट्स को सौर मंदल के आंतरिक भाग में धकेर रही है, सिदे सिदे मंगल, सुक्र, बुद्ध और हमारे धरती की वजह, यही वो समय है जब हमारे चांद को इन एस्टरोइट्स की वजह से उसके जाने पैचाने दाग मिलने वाले हैं, इस धरती के इतने करीब था कि इसका गुर्दवागर्शन हमारे धरती को आज की तुलना में 25 गुना जादा प्रभावित कर रहा था, हमारे धरती पर एक दिन 24 गंटों का नहीं, बलकि केवल 6 गंटों का होता था, और इसके कारण धरती के लावा के नदियों में लहरे, आज क नदिया ठंडी होने लगेंगी, जिसे धरती के सता का निर्मान होगा, इस वक्त आस्मान में ये भीमकाय चमकिला चांदी एक मात्र चीज नहीं है, जो आपका ध्यान अकर्शित करेगा, बलकि आब आपको दो बहुती चमकिले तारे भी आस्मान में देखने को मिलेंगे, लेकिन वे दोनों असल में तारे नहीं है, ये दोनों असल में ग्रह है, जूपिटर और सैटन, सौर मंडल के आंत्रिक ग्रह, जैसे कि हमारी धरती, वीनस, मरकरी, मार्स, ये सब रौकी प्लैनेट्स हैं, और ये ज्यादा समय तक बिगले हुए लावा के रुप में नहीं रह सकते हैं, लेकिन वहीं जूपिटर और सैटन, असल में गैस जायंट्स हैं, जो कि आसानी से लंबे समय तक गर्म रह सकती हैं, धरती के जन्व के इस समय काल में जूपिटर का टेंपरेचर 5000 डिगरी सालसियस और सैटन का 3000 डिगरी सालसियस था, इसका मतलब है कि जूपि किला था परंतु चार अरब साल के लंबे अवधी में ये ग्रहें भी धीरे-धीरे ठंडी हो जाएंगे आईए चलते हैं वापस हमारी धर्ती पर धर्ती के वायमंडर में फिलाल केवल एक ही गैस है मीथेन आप गलती से भी इसमें सांस मत लेना वरना कुछ मिंटों में ही मान किया धर्ती अब चारों तरफ से समुद्र से घिरी हुई थी लेकिन यहां ना तो पैर रखने के लिए जमीन था और ना ही सास लेने के लिए ऑक्सिजन हमारी धर्ती अभी कुछ हद तक प्रित्वी कहने लायक बन चुकी है लेकिन अभी भी इसमें जीवन का बीज नही पनपा है आखिर इसके बाद क्या हुआ था और धर्ती पर जीवन की सुरुवात कैसे हुई की इस पूरे कहानी को जानने के लिए आप इस सीरीज के एपिसोड वन और एपिसोड टू को जरूर देखिए यह दोनों एपिसोड आल्रेडी चैनल पे है वीडियो उसके लिंक् और फेस्बूक में फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे अगर आप नए हो इस चैनल पे तो ऐसे ही और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्स्राइब करने के साथ साथ नोडिफिकेशन बैल को भी अन कर लो मैं मिलता हूँ एक और नए अपिसोड के साथ तब तके लिए जाहिन बाई